हेलो नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. आज हम बात करेंगे research proposal के बारे में कि research proposal होता क्या है, कैसे लिखते हैं, कब लिखते हैं, प्लस रिसर्च पेपर जो है उससे ये कैसे डिफर करता है, मतलब रिसर्च पेपर और research proposal में क्या डिफरेंस होता है। गला थोड़ा सा खराब है जुकाम की वजह से, सो काम चला लीजिएगा, क्योंकि ये टॉपिक मुझे सडनली याद आया कि किसी स्टूडेंट ने या पता नहीं बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट करके बार-बार पूछा हुआ है research proposal का, ठीक है। सो मुझे एकदम से ध्यान आया तो मैंने सोचा पहले इसी को बनाया जाना चाहिए। देखिए, एक यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगी जब हम research proposal लिखते हैं तब, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि इनमें डिफरेंस क्या है और इनका मतलब क्या होता है। आपने जेआरएफ कर लिया ऑब्वियसली, यानी अब आपको जूनियर रिसर्च फेलोशिप मिलेगी और आप एक जूनियर रिसर्च फेलो बन जाएंगे जब आप Ph.D करना शुरू करेंगे। लेकिन जब आप Ph.D करने से पहले, मतलब Ph.D का इंटरव्यू जब देने जाएंगे, तब उस, उन इंटरव्यूअर को आप क्या दिखाना चाह रहे हैं कि आपका रिसर्च में किस तरफ रुझान है और आप किस चीज के ऊपर रिसर्च करना चाह रहे हैं, यानी कि आप अपनी रिसर्च प्रपोज कर रहे हैं। यूजुअली क्या होता है, मान लो किसी लड़के ने लड़की को या लड़की ने लड़के को प्रपोज किया, प्रपोज मतलब उनके सामने एक ऑफर रखा कि हाँ भाई शादी करेंगे या गर्लफ्रेंड बनेंगे, बॉयफ्रेंड बनेंगे, ठीक है। ऐसे ही आप इंटरव्यूअर के सामने एक प्रपोजल रख रहे हैं, एक ऑफर रख रहे हैं कि वो रिसर्च जो है आप किस टॉपिक पे करना चाह रहे हैं, यानी आपका क्या थॉट प्रोसेस है और आप किस फील्ड में किस तरफ काम करना चाह रहे हैं, ठीक है। सो वो क्या होगा, research proposal, basically you are proposing your research, ठीक है। सो आपका रिसर्च आइडिया जो है वो आप प्रपोज कर रहे हैं। रिसर्च पेपर क्या होता है कि जब आप Ph.D करना शुरू कर रहे हैं या Ph.D कर चुके हैं, उन दौरान आप क्या लिखते हैं आपकी रिसर्च के बारे में, मतलब आपने कोई टॉपिक लिया, उससे रिलेटेड आपने सर्वे किया या कुछ भी किया, ठीक है, या फिर अगर आप साइंसेज में हैं तो आपने कुछ एक्सपेरिमेंट किया, कुछ प्रोडक्ट सिंथेसाइज किया। सो उस टाइम पे आपने जो चीज बनाई है, जो रिसर्च पेपर लिखा है, जो नई चीज आप लेके आए हैं, जो आपने कुछ नया निकाल के लाए, नई चीज बनाई है या नया आइडिया लेके आए हैं, वो आपका क्या है, विद प्रूफ या विद एविडेंसेस आप उस पेपर में दिखाते हैं, लिखते हैं, ठीक है। फिर वो रिसर्च पेपर जो है वो पब्लिश होता है और उस बेसिस पे फिर वो किसमें, आपकी Ph.D की थीसिस में या वैसे इंक्लूड कर लिया जाता है, ठीक है। अगर Ph.D हो चुकी है, जो टीचर्स या असिस्टेंट प्रोफेसर या एसोसिएट प्रोफेसर जो Ph.D करवाते हैं किसी स्टूडेंट को, वो उनके साथ मिलके भी काम करते हैं, प्लस वो खुद का भी काम कर रहे होते हैं, तो वो रिसर्च पेपर्स जो है वो पब्लिश होते रहते हैं। पॉइंट ये है कि हमारा तो अभी जेआरएफ ही हुआ है ना, तो हमें तो क्या करना है, research proposal रेडी करना है जो कि हमें इंटरव्यू के टाइम पे दिखाना है, ठीक है, कि हम क्या क्या बोलेंगे या क्या काम करना चाह रहे हैं। सो उस research proposal के लिए कैसे लिखना है उसको, कैसे आप प्रपोज करेंगे। ऑब्वियसली ना, अगर आप अपने तरीके से एक बेटर वे में प्रेजेंट करते हैं कि हाँ आप स्टेप वाइज कि ये मेरा टाइटल है, इससे रिलेटेड ये चीजें मैंने पढ़ी हैं, ये रिसर्च मैंने किया, उसके बेसिस पे मुझे ऐसे लग रहा है ये प्रॉब्लम है इस फील्ड में, और उस प्रॉब्लम का मैं सोल्यूशन निकालना चाह रही हूँ, ठीक है। सो वो क्या है, आप एक तरीके से अपना आइडिया प्रपोज कर रहे हैं कि आप किस फील्ड में रिसर्च करना चाह रहे हैं। एक टाइपोलीमर करके आपको क्या मिलेगी, एब्रीवेशन मिलेगी, जो आपको गूगल पे भी मिल जाएगी या और वीडियोस अगर आप देखेंगे उनमें भी मिल जाएगी। सो ये एक छोटा सा तरीका है इन स्टेप्स को याद रखने का, ठीक है। बाकी जरूरी नहीं है कि आप बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें। अगर आपके दिमाग में एक आइडिया है तो आप उसको क्या है लॉजिकली प्रेजेंट करने का ट्राई कीजिए, ठीक है। टाइपोलीमर में टी का मतलब क्या है, टाइटल। सबसे पहले आप लिखेंगे आपके टॉपिक का टाइटल, यानी research proposal का टाइटल क्या होगा, जो कि आप अपनी रिसर्च का टाइटल बनाना चाह रहे हैं, ठीक है। सो उस टाइटल के लिए आपको ये, ओ सॉरी, उस टाइटल के लिए आपको ये ध्यान रखना है कि ना तो वो टाइटल बहुत छोटा हो और ना ही बहुत लेंदी या लॉन्ग हो, ठीक है। मतलब इतना भी लंबा ना हो कि चार पांच लाइनें भर रखी हैं एक टाइटल में, और इतना भी ना हो कि आपने पांच, चार पांच वर्ड में ही उसको कंप्लीट कर दिया, ठीक है। तो ना ज्यादा शॉर्ट होना चाहिए ना ज्यादा लॉन्ग होना चाहिए। जिस चीज के ऊपर आप जो आइडिया आपने सोचा है उस आइडिया को आपने एक प्रेजेंटेबल वे में क्या करना है, प्रेजेंट करना है और एक अच्छा सा टाइटल बनाना है, ठीक है, एक दो लाइन का। Then आता है इंट्रोडक्शन, कि आपने ये चीज तो बता दी कि आप इस फील्ड में रिसर्च करना चाह रहे हैं, ओके, बट अब आप उसको इंट्रोड्यूस करेंगे कि कहां से, मतलब उसका बैकग्राउंड क्या है, कहां से चीजें आपने पढ़ी, क्या चल रहा है, ओके। सो वो इंट्रोडक्शन आप उस टॉपिक से रिलेटेड देंगे। मान लीजिए आपको, आपने कोई टॉपिक सेलेक्ट किया कि मुझे विजुअली इंपेयर्ड स्टूडेंट्स जो हैं उनको, जो स्पेशल स्कूल में पढ़ते हैं उनका, और जो इंक्लूसिव education में पढ़ते हैं यानी सबके साथ पढ़ते हैं, डिफरेंस देखना है कि उनके बिहेवियर में या इमोशनल बिहेवियर में या अकेडमिकली वो कैसे हैं। सो मुझे वो ओवरऑल वो चीज़ें पता करनी, कंपेयर करना है उन लोगों को, ठीक है। सो वो उससे रिलेटेड मैंने एक बहुत अच्छा सा टाइटल बनाया। अब मैं इंट्रोडक्शन में क्या करूंगी, जो क्योंकि मेरा टॉपिक तो विजुअली इंपेयर्ड स्टूडेंट्स के ऊपर है ना, सो मैं विजुअली इंपेयर्ड होते क्या है, इंक्लूसिव education क्या होती है वगैरह वगैरह सारी चीजें, मतलब बेसिक जो है वो चीजें आप यहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। Then आप अपनी प्रॉब्लम की स्टेटमेंट, एग्जैक्ट स्टेटमेंट आप यहाँ पर लिखेंगे। वो आपने क्यों ली, मतलब आप, आपका उद्देश्य क्या है। जैसे मैंने बोला ना कि मुझे विजुअली इंपेयर्ड स्टूडेंट्स का कंपेयर करना है कि इंक्लूसिव education में और स्पेशल education में क्या फर्क है, मतलब फर्क इन the sense उनके इमोशनल बिहेवियर पे, उनके एकेडमिक बिहेवियर पे। सो ऑब्जेक्टिव्स में मेरा एक पॉइंट हो जाएगा कि मैं कंपेयर करना चाह रही हूँ, टू कंपेयर करके, ठीक है, मैं कंपेयर करना चाह रही हूँ किस चीज को, जो विजुअली इंपेयर्ड स्टूडेंट्स हैं उनको, उनके एकेडमिक बिहेवियर को। दूसरा पॉइंट आ जाएगा उनके इमोशनल बिहेवियर को। सो, इस तरीके से आप ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब आप क्यों कर रहे हैं वो रिसर्च। सो वो क्यों का आंसर आपको क्वेश्चंस में नहीं देना है, आप बोल दें कि मतलब आपको इस तरीके से स्टेटमेंट बनानी है कि वो ऑब्जेक्टिव्स में आपकी बात इस तरीके से झलके कि आप किस वजह से ये काम करना चाह रहे हैं, ठीक है।
तो ये हो गया टी आई एंड पी, हाँ ठीक है, टाइटल, इंट्रोडक्शन और प्रॉब्लम का स्टेटमेंट एंड then objective. अब है एल आई यानी लिटरेचर रिव्यू, ठीक है। लिटरेचर रिव्यू मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ जब मैंने डेजर्टेशन वगैरह के बारे में बताया था, यानी जो अब तक रिसर्च पेपर पब्लिश हुए हैं या आप उन रिसर्च पेपर्स को देख रहे हैं कि किसने क्या-क्या काम किया हुआ है आपके इस टॉपिक पे ऊपर, ठीक है। यानी ऑब्वियसली एग्जैक्ट टॉपिक तो आप नहीं उठाएंगे ना, किसी और का ही उठा लिया, आपने अपना टॉपिक बनाया है, लेकिन उस टॉपिक से रिलेटेड क्या-क्या काम हुआ है वो आपको पढ़ना है और उसको समराइज करना है, ठीक है। इस तरीके से समराइज करना है कि आप जो है जो, जो रिसर्च पेपर आप पढ़ रहे हैं और जो ऑथर है उसको भी क्रेडिट दे रहे हैं, प्लस ऑब्वियसली उनका नाम लिखते हैं। तो यूजुअली लिटरेचर रिव्यू में हम क्या करते हैं, डबल कोट करके भी देते हैं मोस्टली चीजें कई बार, ठीक है। अगर हमें एग्जैक्ट स्टेटमेंट उठानी है यहां से, अगर हमें एग्जैक्ट स्टेटमेंट नहीं उठानी तो हम उस रिसर्च पेपर में क्या-क्या चीजें लिखी हुई, क्योंकि मान लो 6-7 पेज का रिसर्च पेपर है, अब वो सारा का सारा थोड़ी ना लिखेंगे यहाँ, हमें तो ये भी बहुत लिमिटेड बनाना है, क्योंकि research proposal के, अ, वर्ड्स कितने होंगे वो भी बहुत सारे यूनिवर्सिटीज या बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस मेंशन करते हैं कि आप सिर्फ इतना सा लिख के लाइए, ओके। सो उस बेसिस पे आप क्या करेंगे, लिटरेचर रिव्यू में बहुत ही कॉम्पैक्ट वे में ये बताएंगे कि आपने कौन-कौन से रिसर्च पेपर पढ़े और किस तरीके से उनमें चीजें प्रेजेंट की गई हैं, और उसके बाद आप देखेंगे कि आपको क्या करना है, मतलब आपकी रिसर्च मेथोडोलॉजी क्या होगी, आप किस तरीके से काम करना चाह रहे हैं, आप डिस्क्रिप्टिव रिसर्च चाह रहे हैं, क्योंकि ऑब्वियसली अगर इस टॉपिक के विजुअली इंपेयर्ड वाले टॉपिक के हिसाब से चला जाए तो आपकी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च रहेगी। आप ये देखेंगे कि वहां पे डाटा कलेक्ट करेंगे आप, चाहे वो सर्वे के बेसिस पे हो, ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे हो, तो वो जो डाटा कलेक्शन है, मतलब आपका प्रोसेस चलेगा कैसे, आप कैसे करेंगे, ठीक है, कि मैं जा जा के डाटा कलेक्ट करूंगी, या वो सब चीजें किस वे में आप डाटा कलेक्ट करेंगे, आपकी पूरी रिसर्च की मेथोडोलॉजी क्या होगी वो यहाँ पे मेंशन करेंगे शॉर्ट में, ठीक है। Then आप रेफरेंसेस देंगे, रेफरेंसेस में क्या देंगे, और हो कई बार क्या करते हैं रिसर्च मेथोडोलॉजी के बाद बहुत सारे में अगर आपके वर्ड लिमिट बहुत कम नहीं है तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि आप जो काम करना चाह रहे हैं उसका बजट क्या होगा, जो प्रोजेक्ट आप करना चाह रहे हैं, ठीक है, आप किस तरीके से करेंगे, पूरा का पूरा यहाँ पे लॉजिकल रीजनिंग के बाद आप एक कंक्लूजन देंगे, ठीक है, एक स्ट्रॉन्ग कंक्लूजन भी दे सकते हैं आप अगर आपके पास वर्ड लिमिट नहीं है तो, ठीक है। सो आप इस वे में, मतलब पॉइंट ये है कि आप उनको ये बताना चाह रहे हैं कि जी मैं इस टॉपिक पे काम करना चाह रहा हूं और या चाह रही हूं, मैंने ये ये चीजें पढ़ी हैं, यहाँ पे ये दिक्कत आ रही है और मुझे इस प्रॉब्लम के ऊपर काम करना है। प्रॉब्लम पे मैं काम कैसे करूंगा करूंगी वो यहाँ पे, मतलब अब तक कितना काम हुआ है उस प्रॉब्लम पे, मैं कैसे काम करूंगी, उसके अलावा फिर जो है क्या कंक्लूजन निकल के आएगा, ठीक है, एक्सपेक्टेड चीजें।
ये क्या है फिर? रेफरेंसेस, जो आपने लिटरेचर रिव्यू, इंट्रोडक्शन या जो जो चीजें आपने पढ़ी, दूसरी रिसर्च पेपर्स पढ़े दूसरे लोगों के, वो यहाँ रेफरेंसेस में आप मेंशन करेंगे। एथिक्स में आ जाता है कि आप जिसका पेपर पढ़ के आप आइडिया ले रहे हैं वहां पे आप क्या करें, उसको क्रेडिट दें, मेंशन करें, साइट करें उसको, ठीक है। सो ये सारी चीजें आप जो है ध्यान रखेंगे जब आप research proposal लिखेंगे, यानी रिसर्च को आप प्रपोज कर रहे हैं कि मुझे इस टॉपिक पे, इस आइडिया पे काम करना है, ठीक है जी। So I hope research proposal से रिलेटेड चीजें आपकी क्लियर हो गई हो। इसके बाद जो है हम Paper-1 की क्लासेस शुरू कर रही हूं मैं, और वो डेली क्लासेस होंगी, दो लेक्चर होंगे मंडे टू फ्राइडे। ऑब्वियसली आज नहीं हो पाएगी, ट्यूसडे इस, इस वीक जो है ट्यूसडे से स्टार्ट हो रही हैं। सो प्लस उनमें एमसीक्यूज भी होंगे, पीवाईक्यूज प्लस और क्या क्या प्रैक्टिस क्वेश्चन हो सकते हैं। सो वो कंपाइल करने का मैं ट्राई कर रही हूं आप लोगों के लिए। आप लोग उन क्लासेस को लाइव अटेंड कर सकते हैं, लेकिन ये ध्यान रखिएगा उस लाइव में चैट जो है वही बच्चे कर पाएंगे जो कि मेंबर्स होंगे चैनल के, ठीक है जी। तो ट्यूसडे से स्टार्ट कर रही हूँ वो क्लासेस, आप लोग लाइव अटेंड जरूर कर सकते हैं, बट अगर आपको लग रहा है कि आपको समझ नहीं आ रहा, आपको ऑन द स्पॉट मेरे से क्वेश्चन पूछना है, सो आप जो है वहां पे चैनल की मेंबरशिप ले सकते हैं। अगर आप बेसिक लेवल 1 की मेंबरशिप भी लेंगे तो आप मेंबर्स जो है वहां पे चैट कर सकते हैं, ठीक है जी। So this was all about today. अगर कुछ समझ नहीं आया है तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा, और अगर समझ आ गया है तो कमेंट करके बता दीजिएगा। लाइक कर देना, शेयर कर देना, दूसरों के साथ शेयर कर देना, ठीक है, और सब्सक्राइब कर देना क्योंकि सब्सक्राइब बिल्कुल फ्री है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. Be happy, keep smiling.